हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Dharm gyan ka marg में। आज हम बात करेंगे शनि की साढ़े साती मकर राशि वालों पर अगस्त 2024 से मार्च 2025 तक शनि देव जाते जाते क्या देके जाएंगे। लास्ट में जानेंगे अचूक उपाय शनि के अशुभ प्रभावों से बचने के लिए। सभी महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। चलिए विस्तार से जानते हैं कि मकर राशि वालों पर शनि की साढ़े साती का अंतिम चरण कब तक चलेगा, कब मिलेगी शनि की साढ़े साती से आपको मुक्ति और कब आएगा आपका समय। साढ़े साती का पहला चरण कब शुरू हुआ था और शनि ने क्या फल दिया था, दूसरा चरण कब शुरू हुआ था और शनि ने आपको क्या फल दिया था, अब तीसरे चरण में शनि क्या-क्या देने वाले हैं। वीडियो में आप लोग बने रहिएगा, वीडियो को अंत तक लास्ट तक जरूर देखिएगा। यदि वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर साथ ही साथ घंटी को जरूर दबा लीजिएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे। comment बॉक्स में जय शनिदेव जरूर लिखिएगा इनकी कृपा पाने के लिए। मकर राशि वाले, आपकी कुंडली में वर्तमान में चल रही साढ़े साती का अंतिम चरण शनि के गोचर का अंतिम चरण है। यह गोचर एक ऐसा समय है जो आपको राहत देना शुरू कर देगा। जब यह सुनिश्चित हो जाता है कि आपने वह सब ठीक से सीख लिया है जो शनि आपको सिखाने की कोशिश कर रहा था। अपनी सीख के लिए आभारी रहें और अपने जीवन के इस दौर से बाहर निकलते समय विनम्र रहें। इस गुरु के प्रति भी श्रद्धा रखें। साढ़े साती के दौरान सबसे अच्छा उपाय है कि विरोध न करें बल्कि स्वीकार करें। किसी भी चीज़ को दबाने की कोशिश ना करें या बचाने की कोशिश ना करें, वरना अगली बार यह और भी ज़्यादा मुश्किल और तीव्रता के साथ वापस आएगा। पिछले दो चरणों में जो कुछ भी आप कर रहे थे उसकी तुलना में इस चरण में आपको कुछ शांति मिलेगी। पुरस्कार और मान्यता आपको मिल सकती है। काम के लिए किसी भी अनुचित तरीके का सहारा ना लें या अवैध रूप से सीढ़ी चढ़ने की कोशिश ना करें। पिछली अवधि आपके कार्यों के आधार पर समाप्त होगी, चाहे उसे आपसे जल्दी ही चीज़ें छीनना हो या आपको पुरस्कृत करना हो। और यह कितनी लंबी अवधि तक चलेगी, कभी-कभी यह साढ़े साती की अगली अवधि शुरू होने तक चलती है, इसलिए बहुत सावधान रहें। आप कुछ नया व्यवसाय शुरू कर सकते हैं जो शनि ग्रह से संबंधित हो सकता है, अर्थात लोहा, पेट्रोलियम, ऑटोमोबाइल, मुद्रण, तेल आदि धातुओं से संबंधित हो सकता है। मकर राशि वालों पर शनि की साढ़े साती का प्रथम चरण 26 जनवरी 2017 से 23 जनवरी 2020 तक था और साढ़े साती का दूसरा चरण जो है 23 जनवरी 2020 से 17 जनवरी 2023 तक आपके ऊपर दूसरा चरण चल रहा था। अब अंतिम चरण चल रहा है जो कि 17 जनवरी 2023 से 29 मार्च यानी कि 29 मार्च 2025 तक यह आपका तीसरा चरण, अंतिम चरण चलेगा। 29 मार्च 2025 को आपको शनि की साढ़े साती से मुक्ति मिल जाएगी। तो बस कुछ ही दिनों की बात है, आपको साढ़े साती से मुक्ति मिलने वाली है और आपका हर काम बनने वाला है। दोस्तों, साढ़े साती व्यक्ति को आवश्यक सबक सिखाने और चीज़ों की वास्तविकता को सामने लाने के बाद उसके जीवन से चली जाती है। परिणाम नकारात्मक या सकारात्मक हो सकते हैं। यह इस बात पर निर्भर करता है कि शनि व्यक्ति की जन्म कुंडली में किस स्थान पर स्थित है। सकारात्मक प्लेसमेंट कुछ आवश्यक कड़ी मेहनत और परिश्रम के बाद अच्छे परिणाम की ओर ले जाता है या अतीत के अच्छे कर्मों का पुरस्कार देता है। खराब स्थिति के कारण अशांति, रिश्तों और पेशों में समस्याएं आती है। साथ ही गलत कार्यों के लिए दंड भी मिलता है और व्यक्ति के लिए आमतौर पर नकारात्मक समय आता है। लोग स्वतः ही मान लेते हैं कि साढ़े साती एक के बाद एक बुरी घटनाओं का दौर है, देरी, गड़बड़ी, नुकसान आदि का एक बेहद बुरा दौर है, लेकिन यह पूरी कहानी नहीं है। साढ़े साती कई चीज़ों को प्रभावित करके लोगों को प्रभावित करती है। यदि शनि आपकी जन्म कुंडली में योग कारक प्रसिद्ध समान गरिमा, व्यक्तित्व समृद्धि, राजनीतिक सफलता और प्रतिष्ठा प्रदान करने वाला ग्रह है तो यह पदोन्नति, मान्यता, वेतन में वृद्धि और अन्य पेशेवर या शैक्षिक उपलब्धियों जैसा सकारात्मक परिणाम देता है। योग कारक ग्रह वह होता है जो कुंडली में किसी भी नकारात्मक पहलू के बुरे प्रभावों से प्रभावित नहीं होता है और आपके जीवन में सकारात्मकता लाने के लिए कुछ घरों में स्थित होता है। शनि अस्त, दुर्बल, वक्री या अशुभ पहलुओं से जुड़ा हुआ या गलत घरों में स्थित नहीं होना चाहिए। महादशा, अंतरदशा के दौरान इसके परिणाम और भी बढ़ जाते हैं। वैसे तो यह आपके जीवन में सात पाँच साल की अवधि तक सक्रिय रहता है, लेकिन इसका प्रभाव अंतरदशा, महादशा, प्रत्ययंतर दशा अवधि या शनि की अवधि के दौरान अधिक प्रमुखता से महसूस किया जाता है, जब यह पूरी ताकत से व्यवहार करता है। यह आपको आपके कर्मों या कर्मों के अनुसार परिणाम देता है। यदि आप किसी के साथ कुछ बुरा करते हैं तो आपको उसका सात या पाँच गुना होकर के प्रतिफल मिलता है। यदि आप इन अवधियों के दौरान कुछ बुरा करते हैं तो इसका हिसाब रखा जाता है। इसलिए केवल वे लोग जिनकी जन्म कुंडली में नकारात्मक है या जो अपने स्वयं के कार्यों से डरते हैं, उन्हें साढ़े साती से डरना चाहिए। यदि आप सत्य कर्म पर चलते हैं, सत्य काम करते हैं, तो आपको साढ़े साती से डरने की जरूरत नहीं है। जो लोग गलत रास्ते पर चलते हैं उन्हीं को साढ़े साती सताती है।
शनि एक सख्त ग्रह है। यह एक सख्त क्षमा न करने वाले शिक्षक की तरह व्यवहार करते हैं। यह आपको आलसी होने के लिए कभी पुरस्कार नहीं देते हैं। जब तक आप कड़ी मेहनत के लिए सालों की नींद नहीं खोते और अपने दिमाग, शब्दों और विचारों का प्रभावी और सही तरीके से इस्तेमाल नहीं करते, तब तक आपको फल नहीं मिलेगा। मकर राशि के लिए साढ़े साती का पहला चरण तब शुरू होता है जब शनि चंद्रमा से बारहवें घर में यानी धनु राशि में प्रवेश करता है। धनु राशि का स्वामी बृहस्पति शनि के साथ तटस्थ संबंध रखता है। यह चरण मिश्रित परिणाम लेकर आता है। यहाँ शनि आपको न्याय चाहने वाला व्यक्ति बनाता है जो सामाजिक कार्यों में भाग लेने के लिए इच्छुक हैं। यह आपको इस समय के दौरान अधिक परिश्रम करने के लिए प्रेरित करते हैं। आप जीवन में नाम और प्रसिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं। इस चरण के दौरान आप अपनी नौकरी बदल सकते हैं। यह एक सकारात्मक अवधि है क्योंकि यह विरोधियों पर विजय दिलाता है। हालांकि आप कई बार तनावग्रस्त और अकेला महसूस करेंगे। पहले चरण के दौरान आप अपने माता-पिता के साथ आध्यात्मिक यात्रा कर सकते हैं। साढ़े साती के प्रभाव के कारण पेशे या शारीरिक स्वास्थ्य से संबंधित समा सामान्य समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। किसी भी तरह से कुछ भी गलत ना करने के प्रति सचेत रहना चाहिए। दूसरा चरण जो है, जब गोचर शनि आपकी अपनी चंद्र राशि में प्रवेश करते हैं तो मकर राशि के लिए शनि की साढ़े का दूसरा चरण शुरू हो जाता है। चूँकि शनि मकर राशि का स्वामी है, इसलिए यहाँ उसे घर जैसा महसूस होता है। इस अवधि में आप जमीन या संपत्ति खरीद सकते हैं। अब आपके लिए करियर बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गया है। हालांकि शनि सुनिश्चित करते हैं कि आप पर्याप्त मेहनत करें। कुछ संघर्ष भी बने रहेंगे, जैसे कि इस दौरान आपको अपने परिवार से दूर रहना पड़ सकता है। हालांकि आप राजनीति जैसे क्षेत्रों में बहुत अच्छा प्रदर्शन करते हैं। दूसरे चरण के दौरान आप ज़रूरतमंदों के लिए कुछ करना चाहते हैं और सामाजिक कार्यों में भी शामिल हो सकते हैं। आप विनम्र और दयालु बनेंगे, लेकिन साथ ही केंद्रित और महत्वाकांक्षी भी रहेंगे। तीसरा चरण जो है, साढ़े साती का तीसरा चरण शनि के कुंभ राशि में गोचर से शुरू होता है, जो आपके चंद्रमा से दूसरे भाव में होता है। तीसरे चरण के दौरान आपको अपने पिता से संबंधित मिल सकती है कुछ अचानक लाभ। जीवन के इस चरण में आपका आध्यात्मिकता की ओर झुकाव बढ़ेगा। आपको मान्यता और पुरस्कार भी मिल सकता है और शोध में भी आप अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। आप कोई नया व्यवसाय भी शुरू कर सकते हैं। तीसरे चरण में पारिवारिक जीवन भी सुखमय रहता है तथा स्वास्थ्य भी ठीक रहता है। यह वह समय है जब शनि आपको इस अवधि के दौरान आपके कर्मों के लिए पुरस्कार या अंतिम लेकिन मजबूत प्रहार के साथ छोड़ने वाले हैं। आपको सावधान रहना चाहिए कि आप किसी भी गलत काम से शनि को नाराज ना करें या किसी भी तरह के विश्वासघाती अवैध गलत काम में योगदान ना दें।
शनि की साढ़े साती हर किसी के जीवन में लगभग 22 साल के अंतराल पर कम से कम दो बार और कभी-कभी तीन बार दोहराई जाती है। यह उन लोगों के लिए पुरस्कार की अवधि भी है जिनके पिछले कर्म इन 22 वर्षों या पिछले जीवन के दौरान बुरे या अनैतिक नहीं रहे हैं। परिणाम और इसकी वृद्धि व्यक्ति के अपने कर्म पर निर्भर करती है। ऐसे लोग हैं जो शनि की साढ़े साती के कारण धन से कंगाल हो गए और हमेशा के लिए धूल में मिल गए, और ऐसे लोग भी हैं जो इस अवधि के दौरान सफलता की ऊंचाइयों पर पहुंच गए। कैसे? शनि न्याय के देवता हैं। अच्छे को अच्छा और बुरा को बुरा ही परिणाम देते हैं। इसलिए साढ़े साती के दौरान हमें बहुत सावधान रहना चाहिए, बुरे कर्म करने से बचना चाहिए और सत्य के राह पर चलना चाहिए, तो शनि की साढ़े साती का प्रभाव व्यक्ति के ऊपर नहीं पड़ता। शनि के अशुभ प्रभावों से बचने के लिए हनुमान जी के शरण में रहना चाहिए। हनुमान जी की ज़्यादा से ज़्यादा पूजा उपासना करनी चाहिए। डेली हनुमान चालीसा का पाठ करें और साथ ही साथ शनि देव के मंत्रों का जप करें। ओम प्राम प्रेम प्रम सह शनय नमः, इस प्रकार से मंत्रों का आप जप कर सकते हैं। शनिवार के दिन काले तिल का दान करें और पीपल के पेड़ में सुबह जल चढ़ाएं और शाम को सरसों के तेल का दीपक जलाएं। शनि के अशुभ प्रभावों से बचे रहेंगे और आप अपने जीवन में आगे बढ़ते रहेंगे। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि यह जानकारी आप लोगों को पसंद आएगी। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव जरूर लिखिएगा इनकी कृपा पाने के लिए। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।